Hello students, welcome back in HORT 111 Fundamentals of Horticulture Lecture 11 Propagation Method Layering. In this lecture I will cover types of layering like air, ground layering, air layering, ground layering के अंदर भी type like simple layering, serpentine, uh, mound layering. Let's start this topic. Layering क्या होती है? Layering कह लो, इसे Hindi में कई बार दाबा लगाना भी कह देते हैं। पौधे की किसी शाखा को ज़मीन में दबा दिया जाता है और वहाँ से जड़ें निकल आती हैं, उससे बाद में पीछे से काट कर एक नर्सरी में लगा दिया जाता है और पौधे की तरह वो बढ़ता है। ठीक है, कह लो कि एक तरीके की रूटेड कटिंग, मतलब पैतृक पौधे से जुड़ा हुआ होता है तब उसमें जड़ें पैदा करने के लिए उसे फोर्स किया जाता है। ठीक है, Layering के अंदर। तो Layering क्या होती है? Layering is a form of rooted cutting in which adventitious roots are produced on a stem while it is still attached to the plant. Layering क्या है? एक तरीके की कटिंग का ही एक टाइप है, ठीक है, जिसमें जड़ें पैदा, एडवेंटियस रूट्स यानी कि कह लो कि एक तरीके की अपस्थानिक जड़ें, जहाँ कह लो आकस्मिक जड़ें, एक साथ एक अचानक किसी चीज़ का जड़ों का पैदा होना, एडवेंटियस रूट्स प्रोड्यूस की जाती हैं उस स्टेम के अंदर जो कि उस पौधे के साथ अटैच्ड है, जो पौधा उसका पैतृक पौधा है उसके साथ जब तक वो अटैच्ड है उसी के ऊपर जड़ें पैदा करने के लिए उसे फोर्स किया जाता है। ठीक है, the rooted stem layering is then separated and transplanted while it later becomes a separate plant on its own roots. उसके बाद जो रूटेड स्टेम होता है, यानी कि जब उसमें अपने दाबा लगा दिया, नीचे दबा के उसके ऊपर जड़ें निकले आई, एडवेंटिस रूट निकले आई, उसके बाद उसे पैतृक पौधे से अलग कर लिया जाता है और रोपित कर दिया जाता है। फिर उसके बाद वो अब एक सेपरेट पौधे की तरह अपनी जड़ों के ऊपर एक सेपरेट पौधा तैयार हो जाता है। It is a natural means of propagation in blackberry और it can be induced artificially in many plants such as the clonal rootstock of apple. एक नेचुरल मीन भी है प्रोपोगेशन का, मतलब Layering ऐसे नहीं कि Layering करेंगे तो ही उसमें पौधा तैयार होगा। कुछ पौधे ऐसे हैं जो अपने आप ही मिट्टी के टच में आते हैं, उनमें लेयर लेयर की तरह ही पौधे तैयार होते हैं। मतलब उसकी कुछ शाखाएं जो ज़मीन के पास में होती हैं मिट्टी में दब जाती हैं और वहाँ से वो एक नए पौधे की तरह ग्रोथ करता है। ठीक है, जैसे ब्लैकबेरी है उसके अंदर भी ऐसा ही होता है, या फिर बहुत से एप्पल के जो क्लोनल रूट स्टॉक है जैसे एम नाइनटीन या कुछ विग्रस रूट स्टॉक है, उनके अंदर भी Layering आर्टिफिशियली की जाती है। In general better rooting in layering can be achieved by ringing और wounding, etiolation or the use of rooting hormones such as IBA, NAA and providing favorable environmental conditions, temperature and humidity. In general जो बेटर रूटिंग अपने चाहते हैं कि भाई वो जो आपने लेयर नीचे दबाई है उसमें अच्छी जड़ें आएँ, जल्दी जड़ें आ जाएं, तो उसके लिए जहाँ तो आप क्या कर सकते हो कि उस जगह को जो ज़मीन में दबाई है वहाँ पे एक रिंग के आकार की शाल को निकाल दो, ठीक है, जिससे जो आपका जो कैम्बियम है वो बाहर आ जाएगा, वहाँ पे कैलस का निर्माण हो जाएगा और जल्दी जड़ें निकले आएंगी। या फिर उस जगह पे कोई घाव कर दो, ठीक है, चोट लग जाए उस जगह पे तो भी उसको दबाओगे ज़मीन में तो जड़ें निकले आएंगी। या फिर इटियोलेशन, इटियोलेशन देखा हुआ होगा, इटियोलेशन से मतलब होता है पांडुरता, मतलब पौधे को अंधेरे के अंदर बढ़ना किसी पौधे का। किसी भी पौधे को अगर ज़मीन में दबा दोगे, किसी पौधे को नहीं, कुछ विशेष स्पीसीज जैसे एप्पल है, तो उसको अगर पौधे को ज़मीन में दबा दोगे तो उसमें से अंधेरे के कारण जड़ें बाहर सॉरी पौधा ऊपर की तरफ निकलेगा और नीचे उसकी जड़ें निकलनी स्टार्ट हो जाएंगी। और इसके अलावा कुछ हार्मोन्स हैं जैसे IBA है, NAA है, यानी कि इंडोल ब्यूटारिक एसिड है, नेप्थलिक एसिटिक एसिड, ऑक्सीन है, ये दोनों, तो इनको भी जड़ पैदा करने के लिए जो भी आपका जैसे कोई घाव किया आपने या कोई रिंगिंग की है, ठीक है, ग्रिडलिंग की है, उस जगह पे आप इससे ट्रीट करोगे तो जल्दी जड़ें जो होगी जल्दी निकले आएंगी। इसके अलावा कुछ फेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशंस भी आप प्रोवाइड करके जड़ों को और ज़्यादा प्रोत्साहित कर सकते हो कि वो जल्दी से जल्दी जड़ें पैदा करें, जैसे टेम्परेचर को कंट्रोल कर लो या उसकी ह्यूमिडिटी जितनी चाहिए उतनी उसको दो। फिर है एडवांटेज कि इसके लाभ क्या हैं Layering के। It is an effective method of propagation of species that generally do not produce roots, especially by cutting, such as mango, lychee, filbert and kumquat. बहुत ही इफेक्टिव मेथड होता है कुछ स्पीसीज के अंदर जो जल्दी जिनकी कटिंग अगर कटिंग करते हैं तो जिनकी कटिंग अगर अपने मान लें कि कटिंग करके उसको पौधे से अलग करके उसके बाद उसे नर्सरी में रोपित करेंगे तो उसमें जड़ें पैदा नहीं होंगी। ऐसे पौधे जिनमें बहुत मुश्किल से जड़ें पैदा होती हैं उनके अंदर आसानी से आप Layering के थ्रू जड़ें पैदा करवा सकते हो, क्योंकि ये पौधे के अंदर जब आप नीचे दबाओगे वो पैतृक पौधे से पोषण ले रहा होगा और ऊपर उसके पत्तियां भी होंगी, ठीक है, तो जल्दी जड़ें पैदा होंगी। जैसे लीची भी है, फिलवर्ट है या कुमकाट है, ये इसके कुछ एग्जाम्पल है जिनमें आप जड़ें Layering के थ्रू पैदा कर सकते हो। This is a natural method of reproduction in blackberries and raspberries. और ये नेचुरल मेथड भी है, प्रकृति के अंदर खुद ही होता है ये जनन का एक प्रजनन कह लो या एक नए संतति पैदा करने का एक तरीका है, नेचुरल तरीका भी है। जैसे ब्लैकबेरीज के अंदर और रसबेरीज के अंदर Unlike other methods of propagation, it does not require precise control of water, relative humidity और टेम्परेचर। दूसरे मेथडों की तरह, दूसरे जो भी विधियां हैं जैसे कटिंग है, ठीक है, बडिंग है, ग्राफ्टिंग है, उनमें आपको <clears throat> पानी है या फिर रिलेटिव ह्यूमिडिटी है और टेम्परेचर है, उसको बहुत ही कह लो कि अच्छे तरीके से कंट्रोल करने की ज़रूरत पड़ती है, तभी वो सक्सेसफुल होती है। पर इसमें इतना ज़्यादा झंझट की ज़रूरत नहीं है, ये नॉर्मल जो रहती है उसी एनवायरनमेंट में सक्सेसफुल हो जाती है। It is easy and does not require much infrastructure, और ये बहुत ही आसान होता है ये मेथड, ठीक है। इसके लिए बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर कह लो, जहाँ बहुत बड़े ऐसे पॉली हाउस, मिस्ट चैम्बर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस सीधा ही आप इसमें इससे पौधे तैयार कर सकते हो बिना किसी इंफ्रास्ट्रक्चर के। डिसएडवांटेज क्या है, इसकी हानियाँ क्या हैं? Expensive in areas where labour availability is a problem. Expensive होता है क्योंकि इतने ज़्यादा पौधों के ऊपर लेयर बनाने के लिए आदमियों की आवश्यकता होती है, मैन पावर की आवश्यकता होती है, और जिन क्षेत्रों में मैन पावर कम मिलती है वहाँ पे ये समस्या है। A limited number of plants can be produce, एक लिमिटेड नंबर में पौधे आप प्रोड्यूस कर सकते हो। कारण जिस पैतृक पौधे की आप सोच लो कि उससे अपने पौधे तैयार करने, उसके कितनी शाखाएं होंगी, तो एक लिमिटेड नंबर में ही आप पौधे तैयार कर सकते हो इसके through. Plant produced by layering usually have short brittle roots, और जो पौधे Layering के थ्रू जड़ें पैदा करते हैं उनमें बहुत ही ये कह लो कि टूटने वाली नाजुक या फिर कह लो भुरभुरी जड़ें होती हैं, जड़ें बनती हैं, जो एडवेंटिस रूट्स पैदा होती हैं ना, वो थोड़ी नाजुक होती हैं, वो जल्दी ये कह लो कि मोर्टेलिटी भी इसकी वैसे भी ज़्यादा होती है इसी का। Mortality specially high in air layering plants, जो एयर लेयर्ड प्लांट होते हैं, ठीक है, उनमें भी मोर्टेलिटी बहुत ज़्यादा रहती है। मोर्टेलिटी मतलब मरना। अगर आपने Layering तैयार हो गई, आपने उसमें जड़ें भी पैदा कर ली, उसको जब शिफ्ट करोगे नर्सरी के अंदर, उसमें मोर्टेलिटी जहाँ कह लो कि उसमें से कुछ कलमें आपकी ख़त्म हो जाएंगी, तो मोर्टेलिटी बहुत ज़्यादा होती है इसी कारण, क्योंकि उसकी जड़ें बहुत ही कमज़ोर होती हैं, क्योंकि वो उस तरीके के मीडियम को सहन करने लायक नहीं होती, और धीरे धीरे हार्डनिंग होती है, फिर वो कहीं जाके वो सक्सेसफुल एक पौधे के रूप में विकसित होती हैं। फिर है टाइप्स ऑफ Layering, Layering के प्रकार। The most common used systems to layer plants includes, मतलब जो सिस्टम यूज किए जाते हैं Layering के अंदर, वैसे तो जनरली दो टाइप के होते हैं मेन तो, जैसे Ground Layering जो ज़मीन के अंदर की जाती है, एक Air layering. Air layering अपने आगे पढ़ेंगे, ठीक है। Ground Layering के अंदर भी सिंपल Layering, कंपाउंड और सर्पेंटाइन Layering, कंटिन्यूस और ट्रेंच Layering, Tip layering, माउंड और या फिर स्टूल Layering. ये इसके टाइप हैं फाइव। ठीक है, तो अपने पहले सिंपल Layering के अंदर चलते हैं। सिंपल Layering क्या होती है? Simple layering involves bending an intact shoot to the ground forming adventitious root. Simple layering में क्या करते हैं कि एक इंटैक्ट शूट जो जुड़ी हुई रहती है ऐसी शाखा को ग्राउंड की तरफ झुका के उसे ज़मीन में की तरफ बेंड किया जाता है और उससे जड़ें पैदा करवाई जाती है। ठीक है, एडवेंटिस रूट फॉर्म करती है। This method can be used for propagation in a wide range of plants, indoor और outdoor shrubs that produce more suckers. इस मेथड का जो उपयोग है बहुत ही ज़्यादातर पौधों में किया जाता है। जो भी कुछ इंडोर प्लांट होते हैं या कुछ आउटडोर बाहर वाले पौधे हैं, श्रब टाइप के होते हैं, झाड़ी टाइप के होते हैं, उन जो बहुत ज़्यादा मात्रा में सकर्स पैदा करते हैं, उनके अंदर प्रोपोगेशन को वाइडली यूज़ किया जाता है। मतलब ये कह लो कि ज़्यादातर ऐसे पौधे जो श्रब्स होती हैं जिनमें सकर्स बहुत ज़्यादा होते हैं या बहुत ज़्यादा शाखाएं पैदा करते हैं, उनके अंदर ज़्यादातर ये प्रोपोगेशन मेथड यूज़ किया जाता है। Layering is usually done in early spring using the plant flexible, dormant, 1 year old branches that can be easily bent to the ground. Layering ज़्यादातर अर्ली स्प्रिंग के अंदर, बसंत से थोड़ा सा पहले कह लो, ठीक है, अर्ली स्प्रिंग बसंत की शुरुआत में किया जाता है। पौधे की जो फ्लेक्सिबल और जो सुसुप्त हो और एक साल पुरानी शाखाएं होती हैं जिनको आसानी से ज़मीन की तरफ झुकाया जा सकता है, उनमें की जाती है। These branches are bent and 15 to 20 centimeter from the tip down in a U shape. जो ये शाखाएं होती हैं, ठीक है, इनको झुकाया जाता है और लगभग 15 से 20 सेंटीमीटर मिट्टी के अंदर टिप को दबा डाउन किया जाता है और यू शेप के अंदर इसको बेंट कर दिया जाता है। इसके अलावा बेंडिंग, ट्विस्टिंग, कटिंग और girdling at the bottom of the branch bent into a U shape stimulate the uh, roots at that location. अगर अपने उसको यू शेप में बेंट कर देते हैं शाखा को, मतलब ये मान लो कि ये बीच में से शाखा को दबा दिया, आधी शाखा तो पेरेंट प्लांट के साथ जुड़ी हुई है, उसका आधा जो टिप वाला भाग है वो बाहर की तरफ निकला हुआ है, तो और यू शेप में है क्योंकि मिट्टी के अंदर दबाया आपने खड्डा करके, तो उसके ऊपर मिट्टी डली हुई है और वहाँ पे जो यू शेप बनी है वहाँ पे जड़ें पैदा होने के लिए उस जगह पे स्टिमुलेट होती हैं, उत्तेजित होती हैं जब उसको अपने बैंट कर देते हैं। ठीक है, the base of the layering is covered with soil और other rooting media leaving the tip exposed. जो बेस होता है Layering का उसे कवर कर दिया जाता है, मतलब उसका जो बीच वाली भाग रहता है मिट्टी से कवर कर देते हैं, अदर जो रूटिंग मीडिया से भी कर देते हैं कभी कभी, और जो टिप होती है उसकी या शीर्ष कह लो वो उसको एक्सपोज रखा जाता है, उसे ओपन खुला रखा जाता है, जैसे पिक्चर में देखते हैं ऐसे।
इस पिक्चर में आप देख रहे होंगे सिंपल Layering के अंदर, ठीक है, एक पहली जो आपकी पिक्चर है इसमें एक शाखा को ज़मीन के पास वाली शाखा को ज़मीन में दबाया जाता है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से, और उसको यू शेप यहाँ से देखो, ठीक है, इस शाखा को नीचे दबाया जाता है और यू शेप के अंदर, ठीक है, यहाँ से अगर यू शेप बन रहा है तो यहाँ से जड़ें ज़्यादा स्टिमुलेट होंगी, मतलब यहाँ प्रोत्साहित होंगी। इसी जगह पे कभी-कभी क्या होता है कि ये शाखा ऊपर ना उठ जाए, इसलिए इसमें क्लिप भी लगा दिया जाता है। कभी-कभी इस जगह पे कोई एक भारी पत्थर भी रख दिया जाता है कि ये शाखा ऊपर ना उठे, हिले ना, यहाँ से इसी जगह पे दबी रहे ज़मीन के अंदर, ठीक है। और इसी जगह पे आप रूटिंग हार्मोन से ट्रीट कर सकते हो, इसी जगह को आप किसी कट लगा सकते हो, घाव लगा सकते हो, रिंग के आकार की शाल को छील दोगे। वो चीज़ें होती हैं कि आप इसमें जड़ें ज़्यादा जल्दी से जल्दी प्रोत्साहित करने के लिए। और कुछ पौधों में ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती, जो भी वहाँ पे कली रहती है वो ज़मीन के अंदर दबती है, वहाँ पे जड़ें निकलना स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। ये भी कुछ वैसा ही पिक्चर है, सेकंड वाला भी। नेक्स्ट है कंपाउंड और serpentine layering. Compound layering same method ही होता है, कंपाउंड और सर्पेंटाइन में भी कोई खास अंतर नहीं है, जो सिंपल Layering की तरह ही मेथड है। बस इसमें क्या है कि एक लंबी शाखा का चुनाव किया जाता है, उसे एक कुछ भाग फिर अंदर, मतलब ये कह लो कि एक सांप की तरह, ठीक है, कुछ शाखा बाहर रह गई, फिर अंदर चली गई जमीन के अंदर, फिर बाहर, फिर अंदर, ऐसे करके इस शाखा को दबाया जाता है, मतलब एक साथ कई पौधे तैयार हो जाते हैं। देखते हैं कैसे। It is a modification of simple layering in which the one year old branch is alternatively covered and expose along its length. इसमें जो एक मॉडिफाइड सिस्टम है, सिंपल Layering का ही मॉडिफिकेशन है। इसमें क्या करते हैं कि एक जो एक साल पुरानी शाखा होती है उसे अल्टरनेटली, मतलब एक बार कवर कर दिया, दूसरा फिर उसका भाग बाहर एक्सपोज कर दिया, फिर अंदर से कवर कर दिया आगे वाला भाग उसका, फिर फिर एक्सपोज कर दिया, उसकी पूरी लंबाई में उस शाखा को दबा देते हैं। The ring shaped bark is remove from the underground part of the stem, और जहां से भी उसे अंदर दबाया गया वहां पे रिंग के आकार की शाल को निकाल दिया जाता है। However there must be at least one bud in the open part of the stem for new branch to develop. ये ध्यान रखा जाता है कि उसका एक जब भी अपने दबाएं तो उसकी जो एक्सपोज्ड लेंथ हो गया, एक्सपोज्ड वाला भाग रहेगा, मतलब बाहर की तरफ रहेगा, एक तो नीचे चला गया वहां पे तो अपने रिंग के आकार की शाल को निकाल दिया, और जो ऊपर की साइड रहेगा वहां पे कोई ना कोई एक बड रहनी चाहिए, जो भी शाखा बाहर निकलेगी, मतलब जितनी शाखा बाहर ओपन रहेगी वहां पे कम से कम एक कली हो, ठीक है, जहां से वो शाखा का निर्माण कर सके, शूट का निर्माण कर सके। After the root emergence the branch is cut into pieces and planted in the field. जैसे ही आपको लगे दो तीन महीने बाद कि उसमें जड़ें निकले आई हैं और शाखा भी ऊपर निकले आई है, तो उसको टुकड़ों में काट लेते हैं, अलग अलग पौधे के रूप में काट लेते हैं कुछ ये है उसका पिक्चर, ठीक है। इसमें देखो ए यहाँ पे एक पौधा तैयार होगा, बी वाला भाग अंदर दबाया हुआ है जमीन में, यहाँ क्या कहते हैं कि एक कट भी लगाया हुआ है, फिर उसी शाखा के अंदर ऊपर दो कलियां भी है डी, ठीक है। फिर आगे फिर यही शाखा अंदर चली गई, मतलब एक सांप की तरह इस शाखा को दबाया जाता है और जो टिप वाला भाग रहता है इसे फिर वापस बाहर रखा जाता है, ठीक है। In this way many new plants can be form from one branch. इससे क्या होता है कि उसमें तो अपने एक ही पौधा तैयार किया था सिंपल Layering के अंदर, इसमें अपने बहुत से प्लांट तैयार कर सकते हैं, जितनी उसकी लंबाई होगी उसके हिसाब से अपने पौधे तैयार कर सकते हैं। It is also an easy plant propagation method but only suitable for plants that produce thin, पतली, लॉन्ग, लंबी एंड फ्लेक्सिबल ब्रांचेस। फ्लेक्सिबल मतलब मुड़ने वाली शाखाएं जिनको आसानी से झुकाया जा सकता है, ऐसी शाखाएं, लचीली शाखाएं पैदा करते हैं। Muscadine grapes are commercially propagated by this method. जो मस्केडीन ग्रेप्स होता है, अंगूर होता है, उसको व्यावसायिक रूप से इस विधि से प्रोपोगेट या प्रवर्धित किया जाता है, ठीक है। जैसे मान लो एक पौधा है, उसकी शाखा को पहले अंदर दबा दिया, फिर एक्सपोज कर दिया, फिर अंदर दबा दिया, फिर एक्सपोज कर दिया, फिर अंदर दबा दिया, फिर एक्सपोज कर दिया, उसकी लेंथ के हिसाब से, ठीक है। अगर ये और लंबा होता तो इसको फिर अंदर दबा देते, फिर बाहर निकाल देते, मतलब उसकी लम, पूरी लंबाई जितनी भी ब्रांच की है उसके हिसाब से इसको नीचे दबाते और ओपन करते जाते। और जैसे ही जहाँ पे एक जड़ बनती, ये मान लो कि एक पौधा तैयार हो जाता, ठीक है, उसके बाद इसको कट लेते, यहाँ से काट लेते और ये एक एक अपने आप में एक एक पौधा तैयार हो जाता है, एक दो तीन जैसे ये पौधे तैयार हो जाते हैं। ये अपनी जड़ों के ऊपर इंडिपेंडेंट होते हैं, मतलब अपने आप में इंडिपेंडेंट होते हैं, ठीक है, स्वतंत्र पौधे तैयार हो जाते हैं। उसके बाद है कंटिन्यूअस और ट्रेंच Layering. जो थर्ड मेथड है कंटिन्यूअस और ट्रेंच Layering. ट्रेंच से मतलब नाली एक तरीके की, ठीक है। This is the most common method of propagation of woody plants that produce long branches and plants that can can not be propagated by other propagation method. ज़्यादातर जो ऐसे वुडी प्लांट्स के अंदर इसको यूज किया जाता है इस मेथड को, जो लंबी शाखाएं पैदा करती हैं और दूसरी किसी विधि से प्रवर्धित नहीं किए जा सकते। The vigorous root stock of apple such as M sixteen, M twenty five and walnut can be easily propagated by trench layering. जो विग्रस रूट स्टॉक है, मतलब बहुत ज़्यादा ग्रोथ करने वाले, जैसे एम सिक्सटीन है एप्पल का, या फिर एम ट्वेंटी फाइव है, ऐसे रूट स्टॉक जो एप्पल के हैं, जो क्लोनल रूट स्टॉक हैं, उनको प्रवर्धित इस विधि से किया जाता है, ट्रेंच Layering से करते हैं। With this method it is important to plant the plant in a permanent row to propagate. इसके अंदर, इस विधि के अंदर क्या करते हैं कि एक ट्रेंच बनाई जाती है, एक नाली बनाई जाती है, उसके अंदर ट्रेंच के पास में एक परमानेंट रो के अंदर पौधों को प्लांट किया जाता है, उगाया जाता है। जैसे अपने बाग लगाते हैं किसी एप्पल का मान लो, ठीक है, तो पौधे एक लाइन में होते हैं, वैसे ही पौधे एक लाइन में उगाए जाते हैं, पर उनके पास में एक ट्रेंच नाली बनी हुई रहती है।
In this method the plants are planted in a row at an angle of 45 degree to 90 centimetre at the base of the trench. जो पौधे लगाए जाते हैं रो में वो 45 डिग्री के एंगल पे लगाए जाते हैं, मतलब तिरछे लगाए जाते हैं, नीचे की तरफ झुके हुए पौधे लगाए जाते हैं, मतलब बिल्कुल पौधा सीधा नहीं लगाया जाता, वो तिरछी ग्रोथ करेगी भाई उनको बाद में अपने नाली के अंदर दबा सकें, इसीलिए क्योंकि वुडी प्लांट है, अगर सीधा प्लांट को अपने दबाने की पूरे पौधे को कोशिश करेंगे तो वो बीच में से उसका स्टेम ज़्यादा मजबूत, सॉरी ज़्यादा हार्ड होगा, कठोर हो चुका होगा, टूट जाएगा अगर अपने उसको बेंट करने की कोशिश करेंगे तो। अगर 45 डिग्री पे उसको थोड़ा बेंट किया जा सकता है, इसलिए उसको 45 डिग्री पे ही लगाए जाते हैं पौधे। और 90 centimetre at the base of the trench, और जो बेस है आपका, जो ट्रेंच बनाई है, मैंने कहा था कि भाई ट्रेंच बनी हुई होनी चाहिए और उसके साथ में रो में पौधे लगाए जाते हैं, ठीक है। तो ट्रेंच से 90 सेंटीमीटर दूर दूरी पे होने चाहिए। फिर उसके बाद कुछ ये है पिक्चर के अंदर, जैसे ये 45 डिग्री के कोण पे पौधा लगा हुआ है, ठीक है। इसके आगे एक ट्रेंच, एक नाली बनी हुई है, पूरे के पूरे पौधे को जमीन के अंदर दबा दिया गया, ठीक है। और उसके बाद इसे मिट्टी से कवर कर दिया या फिर एक एफ वाई एम की लेयर से कवर कर दिया। उसके बाद जो भी उसकी कली थी, ठीक है, वहाँ से शाखाएं ऊपर की तरफ निकलना स्टार्ट हो जाती हैं और वहाँ पे रिंगिंग कर देते हैं। कभी-कभी, कभी-कभी आपने सीधा ही पौधे को तैयार कर लिया जाता है, ठीक है, सीधा ही उसमें जड़ें आ जाती हैं, थोड़ी देर और रख, रखते हैं तो अलग-अलग पौधे को काट के, पैतृक पौधे से टुकड़ों में काट के इसे नर्सरी में रोपित कर देते हैं। कंटिन्यूस के अंदर ही the long and flexible stem of these plants are bent toward the ground and buried in the trench. जमीन की तरफ झुका दिया जाता है और ग्राउंड के अंदर और ट्रेंच के अंदर रख के उसको दफना देते हैं, बरिड कर देते हैं, ठीक है, दफना देते हैं। Young twigs shoots arise from these plants are gradually mounted in a mound of 15 to 20 centimeter height in autumn winter or the end of the growing season depending on the species to be propagated. जो ट्विग्स या शूट्स निकलती हैं, मतलब जैसे दबाया था आपने, ठीक है, यहाँ से ये शाखाएं निकली थी, इनके ऊपर टीले लगा देते हैं। टीले से मतलब थोड़े थोड़े ऊंचे, जैसे Mound layering के अंदर लगाते हैं वैसे ही कुछ टीले लगा देते हैं 15 से 20 सेंटीमीटर के ऊपर, जिस वो भी आ, सर्दियों के अंदर कह लो या फिर जो आपका ग्रोविंग सीजन होता है उसके अंत में वहाँ पे जैसे कोई पौधे की स्पीसीज है प्रवर्धित कर रहे हो उस स्पीसीज के ऊपर डिपेंड करता है, जो भी उसका ग्रोविंग सीजन है उसके अंत में उसके ऊपर टीले लगा देते हैं, जैसे जो भी नई शाखाएं निकली हैं उनके ऊपर। After then after rooting on these twig shoots they are separated from the parent plant and planted in the nursery. उसके बाद उनमें से रूटिंग निकल आती हैं, रूट्स निकले आती हैं, जड़ें निकले आती हैं इन ट्विग्स और शूट्स के बेस के साथ। फिर इनको अलग-अलग कर लिया जाता है पैतृक पौधे से और नर्सरी के अंदर रोपित कर देते हैं।
फिर है next tip layering. Tip layering, this is the simplest form of layering which often occur naturally. ये सिंपल Layering का ही एक फॉर्म है, ठीक है, एक सिंपल Layering की तरह बिल्कुल ऑफ्टन बस ये कह लो कि एक नेचुरल होता है, जनरली ये नेचुरल भी आपको देखने को मिल जाएगा। The end of the twigs are buried five to ten centimetre deep in the soil. इसमें जो टिप होती है शाखा, यानी कि कह लो उसका शीर्ष शाखा की बिल्कुल जहाँ से कॉर्नर रहता है ऊपर वाला, उसे सीधा जमीन के अंदर दस, पाँच से दस सेंटीमीटर नीचे दबा देते हैं। सिंपल Layering में क्या किया था, उसके टिप को ऊपर ओपन रखा था, उसको बीच में से यू की तरफ बेंट करके उसके ऊपर मिट्टी डाली थी। इसमें क्या करना है, उसके जो शीर्ष है उसी को अंदर दबा देते हैं, जमीन के अंदर मिट्टी से कवर कर देते हैं। New plants can be detached and transplanted. उसके बाद उस सॉरी इसके बाद है the buried shoot develop roots within a month. उसके बाद जो भी आपने उस शाखा को दबाया है अंदर, वहाँ से एक शूट ऊपर की तरफ निकले आएगी एक महीने के अंदर ही, ठीक है। और नीचे उसकी जहाँ से भी शूट थी, मतलब उसके टिप थी, वहाँ पे जड़ें अंदर ज़मीन के अंदर पैदा हो जाएंगी। तो उसके बाद न्यू प्लांट्स को अलग कर लिया जाता है पैतृक पौधे से और ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है, ठीक है। स्प्रिंग के अंदर जो बसंत का मौसम होता है उसमें इसे अलग करके नर्सरी के अंदर रोपित कर देते हैं। It is a natural method of propagation for blackberries. Raspberry में जो प्रोपोगेशन होता है ना, प्रवर्धन जनरली इस विधि से होता है, Tip Layering से या सिंपल Layering से। However, gooseberry and creepery rose can also be uh, easily propagated by tip layering. इसके अलावा जो गूसबेरीज होती है या फिर गुलाब, क्रीपरी गुलाब यानी कि एक लता गुलाब होता है, उसे भी इसे इस विधि से Tip Layering से आसानी से प्रवर्धित किया जा सकता है। Tip Layering कुछ ऐसी होती है, देखो इसके पौधे के अंदर ये बेरी, ब्लैकबेरी का ही पौधा है, इसमें कुछ शाखाएं ऐसी रहती हैं जिनको सीधा ज़मीन में दबा देते हैं, ठीक है। उसके बाद ऊपर टीला लगा हुआ था, मिट्टी में दबा हुआ था, और वहां से शाखा फिर वापस से अपने आप ही ज़मीन से बाहर आ जाती है लगभग एक महीने के अंदर, और नीचे उसके जड़ें निकले आती हैं। फिर इसको, इस लेयर को यहाँ से काट लिया जाता है और नर्सरी में रोपित कर लेते हैं, ठीक है। जैसे ये शाखा सीधी ज़मीन में दबा दी और उसके बाद कुछ टाइम बाद ये टिप अपने आप ही ग्रो करके ऊपर बाहर निकले आएगी, ठीक है। ये है Tip Layering. फिर है माउंट और स्टूल Layering, और Stooling भी कह देते हैं वैसे, ठीक है। Mound laering भी बोलते हैं, स्टूल Layering भी बोलते हैं, और कभी-कभी Stooling भी बोल देते हैं। तो कई बार ये क्वेश्चन आता है कि Stooling या फिर Mound laering को और किस नाम से जाना जाता है, तो याद रखना Stooling के नाम से या फिर स्टूल Layering के नाम से जानते हैं। The term stooling was first coined by Lynch in 1942 from mound layering.
Mound layering से इसे Stooling जो नाम दिया था, सबसे पहले जो कोइन किया था, मतलब ये कह लो कि एक तरीके से उसे परिभाषित किया था, वो लिंच ने का दिया था इसका नाम Stooling 1942 के अंदर। It is a method of propagation in which the shoots plants are cut back to the ground and a mound of soil or rooting medium is applied around the new sprout twigs to encourage the roots to develop at their base. जैसे अपने ट्रेंच Layering के अंदर भी एक माउंट बनाया था ना, एक टीला बना दिया था, जो शाखाएं इमर्जस हुई थी जहाँ ट्विग्स बाहर निकले थे उनके ऊपर, सेम प्रोसीजर कुछ वैसा ही है। इसमें क्या करते हैं, जो भी पुराना पौधा होता है, ठीक है, उसको पहले हेड एंड बैक कर देते हैं ग्राउंड लेवल से, बिल्कुल ज़मीन के स्तर से थोड़ा सा ऊपर रख के उसको ऊपर से काट देते हैं, ठीक है, लगभग 15 से 20 सेंटीमीटर अब ग्राउंड लेवल के अंदर इसको काटा जाता है, ठीक है। और उसके ऊपर एक रूटिंग मीडिया की या कह लो कि जो सोयल है उसमें उससे वापस से उस टीले, उस जो उसका स्टूड रहता है, जहाँ उसका ट्रंक रहता है नीचे ज़मीन के अंदर, जहाँ कह लो कि जो आपका ठूंठ बच जाता है, उसको मिट्टी से कवर कर देते हैं, मिट्टी से ढक देते हैं, ठीक है। This method is usually commercially for the propagation of apple, pear, quince, gooseberry and other fruit crops के अंदर ये जनरली यूज किया जाता है। ये मेथड भी Stooling और गुआवा के अंदर भी यूज किया जाता है। In stooling the parent plant is cut from 15 to 20 centimetre above the ground level during the dormant season. जब पौधा डोरमेंट होता है, सुसुप्त अवस्था में होता है, उस समय पौधे को ऊपर से 15 से 20 सेंटीमीटर छोड़ के ग्राउंड लेवल से ऊपर से हेड एंड बैक कर देते हैं, ऊपर से बिल्कुल तने को काट देते हैं। ऐसे नहीं कि छोटा सा पौधा लेते हैं, ठीक है, कम से कम 6-7 साल पुराना जो वृक्ष होता है उसके ऊपर से उसे काटते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद new shoots branches will appear within 2 months. उसके बाद उसमें से 2 महीने के अंदर कुछ नई शाखाएं, कुछ ऐसी ही नई शाखाएं बाहर निकलना स्टार्ट हो जाएंगी, क्योंकि वो तना नीचे दबाया था आपने, उस तने के अंदर कुछ कलियां रह गई थी नीचे, और वहाँ से जड़ें शाखाएं निकलना स्टार्ट हो जाएंगी, जैसे वो झाड़ी बनने, झाड़ी का रूप लेना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। उन शाखाओं को then the ring shaped bark near the base of new emergent shoots are removed and rooting hormone made from lanolin paste is applied to the upper part of the ring. जैसे ये वाला पार्ट रहेगा, ठीक है, यहाँ से शाखाएं निकली, इसके पास में यहाँ से जहाँ बिल्कुल ये मेन जो तना था, ठीक है, स्टूड था, ट्रंक था, उसके पास में से जो शाखाएं निकले वहाँ पे एक रिंग के आकार की शाल को निकाल देते हैं और उसे आईबीए हार्मोन से ट्रीट कर देते हैं, उसके पेस्ट से ट्रीट कर देते हैं। एक आध दिन उसको ट्रीट को जो रूटिंग हार्मोन लगाया उसे सूखने देते हैं, फिर उसके बाद वापस से उसे टीला लगा देते हैं उसके ऊपर।
ठीक है, कुछ टाइम बाद यहाँ से जड़ें निकलना स्टार्ट हो जाती हैं। जहाँ पे भी आपने ग्रिडलिंग किया था, जहाँ रिंग के आकार की शाल निकाली थी, वहाँ पे जड़ें निकाल निकलनी स्टार्ट हो जाती हैं। फिर इस मिट्टी को रिमूव किया जाता है और इनको अलग अलग कर लिया जाता है, अलग अलग शाखा को काट लिया जाता है। ये अलग अलग अपने आप में एक एक सेपरेट पौधा, पौधे की तरह तैयार हो जाता है और नर्सरी में से रोपित कर देते हैं। ठीक है, these shoots are left as such for two days for proper absorption of rooting hormone, then covered with moist soil. ठीक है, उसके बाद दो दिन तक उसे मतलब आईबीए का पेस्ट लगाया था आपने, दो दिन तक उसको रखा जाता है। फिर उसके बाद फिर से वापस से जो गीली मिट्टी होती है उससे कवर कर देते हैं। Care should be taken that mound of soil remain moist at all time. ठीक है, जो भी आपका केयर रखी जाती है, ध्यान रखा जाता है कि जो भी आपका टीला लगाया वो हमेशा नम रहे। Roots develop in shoots twigs within thirty to forty days. और जो रूट्स हैं उस शाखाओं के अंदर चालीस से तीस से चालीस दिनों के अंदर जड़ें निकलना स्टार्ट हो जाती हैं, जहाँ निकल आती हैं, डेवलप हो जाती हैं। However, rooted twigs should be separated from the parent plant only after 60 to 70 days and then planted in nursery or field. उसके बाद इसे पैतृक पौधे से 60 से 70 दिन बाद काट के अलग कर लेते हैं और नर्सरी या फिर फील्ड के अंदर जो खेत आपका उसके अंदर इसको प्लांट कर दिया जाता है, लगा दिया। नेक्स्ट मेथड है Air layering. Marcottage भी कह देते हैं, Gootee भी बोल देते हैं, Chinese Layering भी बोल देते हैं। कभी कभी जो इस पे क्वेश्चन आता है ना, तो वो आता है जैसे Air layering को कहा जाता है, तो Air layering को Marcottage भी कहा जाता है। आप लिख सकते हो, Gootee भी लिख सकते हो अगर फिल इन द ब्लैंक्स है। और अगर ये ऑब्जेक्टिव टाइप में आता है तो ऑब्जेक्टिव टाइप में कैसे आएगा कि Air layering को कहा जाता है Marcottage, एक ऑप्शन होगा, दूसरा Gootee होगा, तीसरा Chinese Layering होगा और चौथा ऑप्शन होगा उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, तो सही उत्तर आपको पता ही है। आपने तो वैसे Gootee पढ़ा है तो Gootee ज़्यादातर ज़्यादातर Gootee करके आ जाएंगे, उनको नहीं पता कि Marcottage भी कहते हैं और Chinese Layering भी इसी का नाम है। ठीक है, याद रखना, उपरोक्त सभी आएगा। Air layering is an ancient method of layering originally introduced from China. और जो Air layering है एक पुरानी विधि है, मेथड है Layering की। ठीक है, और जिसका जो उद्गम है, उत्पत्ति है, वो चाइना से हुई है और इसे अब कमर्शियली यूज किया जाता है। बहुत से जो ट्रॉपिकल उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय पेड़ हैं या झाड़ियां हैं उनके प्रवर्धन के अंदर, जैसे लीची है, गुआवा है, मैंगो है, लोंगन है। इसके अलावा जो परसिमन लाइम जिसको अपने सिट्रस ऑरेंटिफोलिया यानी कि कागजी नींबू है, उसके अंदर भी इसको यूज़ किया जाता है। या फिर फाइकस और क्रोटोन के अंदर भी इस विधि को यूज़ किया जाता है। जैसे फाइकर बेंजामिना है, फाइकस ब्लैकियाना है, फाइकस पांडा है, इनमें भी ज़्यादातर जो प्रवर्धन करते हैं वो Gootee से करते हैं। इसमें क्या करते हैं, cut are made in spring और summer on the branches of the previous season growth. जो पुराने पिछले साल की जो वृद्धि होती है उसके ऊपर बसंत के अंदर या फिर गर्मी के अंदर चीरे लगाए जाते हैं। मतलब रिंग जो बड़े सॉरी जो Layering करते हैं, Layering करते हैं, वो स्प्रिंग से समर के अंदर करते हैं। The presence of active leaves on the layered branch accelerates root formation. जो आप जिस शाखा का चुनाव कर रहे हो उसके ऊपर कुछ एक्टिव लीव्स होनी चाहिए, मतलब जो फंक्शनल हो, ऐसे नहीं कि ओल्ड हो चुकी हो और पीली पड़ चुकी हो, ऐसा नहीं, जो अभी जंग हो और आगे वो फूड बनाने का काम करे, ठीक है। अगर वो पाई जाती है उस शाखा पे हैं तो आपका जो जड़ फॉर्मेशन है वो जल्दी हो जाएगा, मतलब उस शाखा में जड़ें अगर आप Layering करोगे तो जड़ें जल्दी पैदा हो जाएंगी। Air layering के अंदर ही the girdling bark about two centimetre wide is remove from the centre of the branch और अराउंड it. गिर्डलिंग की जाती है शाखा की, जो भी आपने शाखा चुनी पिछले साल की ग्रोथ थी, ठीक है, उसमें दो सेंटीमीटर चौड़ी एक रिंग के आकार की शाल को रिमूव कर दिया जाता है सेंटर से। उसके बाद IBA paste is applied over the top of the wound. उस जो घाव होगा उसके अंदर आपने कट लगाया, वहां पे जो घाव बनेगा, ठीक है, उसके ऊपर की साइड आईबीए जो पेस्ट है, इंडोल ब्यूटारिक एसिड, उस पेस्ट को लगा दिया जाता है, उससे उसको ट्रीट कर दिया जाता है। Then the wound is covered with moist sphagnum moss so as to cover it completely. उसके बाद घाव को स्फैग्नम मॉस, भीगी हुई स्फैग्नम मॉस घास से ढंग से कवर, कंप्लीटली कवर कर दिया जाता है, मतलब चारों तरफ उसके स्फैग्नम मॉस ग्रास लगा दी जाती है कि कोई जगह खाली ना रहे, कि वह जो घाव है वो सूखे ना, ठीक है। स्फैग्नम मॉस ग्रास यूज ज़्यादातर की जाती है क्योंकि इसकी जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है, जल धारण क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। इसके अलावा आप वर्मी कोलाइट है या फिर कोको कोकोपिट है, इसको भी आप यूज़ कर सकते हो। स्फैग्नम मॉस के बारे में बताऊं, जैसे कोई एक काई जमी हुई रहती है ना, कई बार जंगलों के अंदर पेड़ लगे हुए रहते हैं बड़े बड़े, उनके ऊपर ज़्यादा ह्यूमिडिटी के कारण कभी कभी काई उग जाती है, उस काई को भी आप यूज़ कर सकते हो इस जगह पे आप प्रवर्धन के अंदर, ठीक है, सूखी हुई काई को। A rectangular polythene strip film is wrapped around the sphagnum moss in a such a way that no part is left open so that moisture can evaporate from the sphagnum moss. इसके अलावा जो एक पॉलीथीन की स्ट्रिप बनाई जाती है, आयताकार आकार की एक फिल्म जहाँ पट्टी काट ली जाती है, जो घाव था जिस पे आपने स्फैग्नम मॉस ग्रास लगाई है उसे इस प्रकार से लपेट दिया जाता है कि उसका कोई भी भाग दिखाई ना दे, जहाँ ओपन ना रहे, खुला ना रहे और उसमें से पानी का लॉस कम से कम हो, एवोपरेट ना हो, ठीक है। फिर उसके बाद after rooting the branches are separated from the parent plant and planted in the shaded nursery. तो जैसे ही अपने को दिखाई देगा, वैसे मैंने ये बताना भूल गया कि उसमें ज़्यादातर जो यूज़ की जाती है पॉलीथीन की स्ट्रिप, वो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, पारदर्शी होनी चाहिए। अगर अपने इसकी जगह ब्लैक यूज़ कर लेंगे उसके कुछ नुकसान होंगे।
Layering तो उससे भी हो जाएगी पर उसके कुछ नुकसान होंगे, क्योंकि एक तो वो हीट ज़्यादा ऑब्जर्व करेगी बाहर से ब्लैक होने के कारण, दूसरा उसकी जो रूट्स होंगी वो विजिबल नहीं होंगी, वो दिखाई नहीं देंगी। ठीक, तो ज़्यादातर ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन शीट को यूज़ किया जाता है Air layering के अंदर। कुछ इस प्रकार से Air layering की जाती है। जैसे पहले पिक्चर में आप देख रहे हो कि चीरा लगा रहा है, रिंग के आकार की छाल को निकाल लिया, दूसरी में, तीसरी पिक्चर में स्पेगनम मॉस भीगी हुई उसको लगा रहा है, चौथी में उसके ऊपर पॉलीथीन की शीट को लपेट दिया। ठीक है, फिर जो नेक्स्ट वाली वीडियो है उसमें आप देख रहे हो कि ट्रांसपेरेंट को यूज़ कर रहा है, ट्रांसपेरेंट है, वैसे जो दिखा रहा है ब्लैक लगी हुई है उसमें, ब्लैक हो जाता है। अगर छाया वाली जगह पे है आपका प्लांट कोई दिक्कत नहीं, आप ब्लैक यूज़ कर सकते हो, पर आपको पता नहीं चलेगा कि कब जड़ें उसमें निकले आई हैं। ठीक है, तो जैसे ही जड़ें अपने दिखाई देने लग जाएं वाइट कलर की उसमें से, ट्रांसपेरेंट शीट में से, तो उसे पैतृक पौधे से नीचे से काट के अलग करके नर्सरी में रोपित कर देते हैं। Thank you.